नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कुलजीत यादव और स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम में। भारत के अनुभवी बल्लेबाज और विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत का 2022 में भयंकर कार एक्सीडेंट हुआ था। वे गंभीर रूप से चोटिल हो गए थे और उन्हें अपनी चोटों से उबरने में 14 महीने लग गए। उन्होंने आईपीएल 2024 से ही क्रिकेट में वापसी की है। हालाँकि ऐसा लग रहा है कि वो जहाँ छोड़कर गए थे उन्होंने वहीं से शुरुआत की है। इतना ही नहीं बल्कि वो और भी ज़्यादा मजबूत हो गए हैं। पंत ने वापसी करते हुए आग लगा दी है। वे गजब अंदाज में इस आईपीएल में बल्लेबाजी कर रहे हैं और विकेट के पीछे और भी ज़्यादा फुर्तीले नज़र आ रहे हैं। लेकिन आज हम उनके कमबैक या खेल की नहीं बल्कि उनके नेटवर्थ की बात करने वाले हैं। ऋषभ पंत ने क्रिकेट में धमाकेदार शुरुआत की। उन्होंने 2015 में प्रथम श्रेणी क्रिकेट में डेब्यू किया और 2017 में तेज़ी से भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल हो गए। फरवरी 2017 में उन्होंने टी ट्वेंटी में डेब्यू किया। 19 साल 120 दिन की उम्र में भारत का टी ट्वेंटी में प्रतिनिधित्व करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बन गए। अगस्त 2018 में उनका टेस्ट डेब्यू हुआ और उसी साल अक्टूबर में उनका ओडीआई डेब्यू हुआ। उन्होंने सभी प्रारूपों में शानदार प्रदर्शन किया और भारत के प्रमुख खिलाड़ियों में से एक बन गए। वो इस खेल में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों में भी शामिल हैं। 2024 तक पंत की कुल संपत्ति लगभग 100 करोड़ रुपए की है। दिसंबर 2022 में कार हादसे के बावजूद ऋषभ पंत को बीसीसीआई द्वारा 2022 से 23 सीजन के लिए 5 करोड़ रुपए मूल्य का ए ग्रेड केंद्रीय अनुबंध दिया गया था। उन्हें इस बार भी बी ग्रेड कॉन्ट्रैक्ट में रखा गया है, जिसमें खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए मिलेंगे। इसके अतिरिक्त वो प्रति टेस्ट मैच 15 लाख रुपए, प्रति वनडे मैच 6 लाख रुपए और प्रत्येक टी ट्वेंटी से तीन लाख रुपए कमाते हैं। पंत को शुरू में दिल्ली कैपिटल्स ने आईपीएल 2016 में एक दशमलव नौ करोड़ रुपए में खरीदा था। उनका मौजूदा आईपीएल सैलरी 16 करोड़ रुपए है। उन्होंने पिछले कुछ सालों में आईपीएल से चौहत्तर करोड़ करोड़ रुपए से अधिक कमाए हैं। वह 2016 से दिल्ली कैपिटल्स फ्रेंचाइजी के एक अहम सदस्य हैं। रिपोर्टों के अनुसार पंत के पास दिल्ली, रुड़की, देहरादून और हरिद्वार में संपत्ति है। उनका दिल्ली का घर लगभग दो करोड़ रुपए का है, जबकि उनकी रुड़की की प्रॉपर्टी लगभग एक करोड़ रुपए की है। उनके पास कई लग्जरी कारें भी हैं, जिनमें एक ऑडी ए आठ, एक पीली फोर्ड मस्टंग और एक मर्सिडीज बेंज जी एल ई शामिल हैं। भारत के सबसे चमकदार क्रिकेटरों में से एक होने के नाते पंत कई ब्रांडों के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। वह Adidas, JSW, Dream Eleven, Realme, Cadbury और जोमैटो जैसे ब्रांडों के साथ जुड़े हुए हैं। जब ऋषभ पंत नए नए दिल्ली आए थे तो उन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था। एक समय ऐसा भी था जब वो अपनी मां के साथ मोती बाग के गुरुद्वारा में रहा करते थे। इतना ही नहीं, बल्कि पंत ने हाल ही में इंटरव्यू में खुलासा किया था कि कभी कब अगले दिन दिल्ली में मैच होता था तो वे रुड़की से रात की बस पकड़कर सुबह दिल्ली पहुँच जाया करते थे और कभी-कभी ड्रेसिंग रूम के बाहर भी सो जाया करते थे। हालाँकि उनकी ये मेहनत आखिरकार रंग लाई। फिलहाल मेरे साथ सिर्फ इतना ही। धन्यवाद।